मित्रों, Indra the tiger, Daag the fire, इन फिल्मों की सफलता के बाद अब एक नई बायोग्राफिकल मूवी बन रही है, चस्का द एडिक्शन, जिसके अंदर ये शशि थरूर को Private Member's Bill संसद में इंट्रोड्यूस करने का जो चस्का लगा है उसके बारे में कवरेज किया जाएगा। खैर, पिछले एक वर्ष में उन्होंने लगभग चार Private Member's Bill इंट्रोड्यूस करे। डोमेस्टिक वर्कर का वेलफेयर, फिर ये समलैंगिकता को डिक्रिमिनलाइज करना है, सिटीजनशिप में सुधार और Directly Elected Mayors. अब बाकी के आप पीआरएस इंडिया वगैरह में देख लेना, मैं फोकस करूंगा केवल लास्ट वाले में, Directly Elected Mayors. हमारा प्रश्न था, examine the merits of introducing directly elected mayor system in all urban local bodies all over India. दो सौ शब्दों में लिखना है। आई होप आपने लिखा होगा, नहीं लिखा है तो आठ मिनट वीडियो पॉज करिए, लिखिए, फिर रिज्यूम करिए। ठीक मित्रों, ये प्रश्न क्या है, examine the merits of directly elected mayor. तो अब इसका इंट्रोडक्शन क्या करेंगे, डिफाइन तो क्या बनाएंगे, डायरेक्टली इलेक्टेड स्वयं स्पष्ट है। ओरिजिन कुछ लिख सकते हैं, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से ऐसा ऐसा चल रहा है। फिर बॉडी में इसके क्या फायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं, और कंक्लूजन। तो क्योंकि एग्जामाइन है तो मतलब कंक्लूजन क्या होना चाहिए, समरी नहीं, फाइंडिंग टाइप का, कि हाँ लागू करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, लाइक that. देखते हैं ओरिजिन क्या है। सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट नाइनटीन नाइंटी टू, जिसके अंदर अर्बन लोकल बॉडीज, स्थान, शहरी स्थानिक स्वराज की संस्थाओं की शुरुआत की गई। लेकिन एक खामी या बाकी चीज़ रह गई कि मेयर का इलेक्शन कैसे करना है और उसका टर्म टेन्योर कितना होना चाहिए, वो बातें यहाँ पर नहीं लिखी। एंड सेवन्थ शेड्यूल और उसके सेकंड लिस्ट के अंदर लोकल गवर्नमेंट वो टॉपिक दिया गया है, मतलब राज्य, state government and state legislature will decide कि ये क्या होना चाहिए। So accordingly we will find two type of models. एक अपना गुजरात महाराष्ट्र मॉडल या अहमदाबाद मुंबई मॉडल आप बोल सकते हो। यहाँ पर इलेक्शन मेयर का इनडायरेक्टली होता है, मतलब से अहमदाबाद के अंदर अलग अलग वार्ड में चुनाव हुए और बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बन के आती है, सेम वे मुंबई में शिवसेना, तो वो head of the largest party वो खुद से वो मेयर बना देंगे, जैसे अपना सीएम एंड पीएम बनते हैं। और इनका टर्म कितने साल का होता है, ढाई साल का होता है। तो एक ये अहमदाबाद मुंबई मॉडल है। उसके विपरीत चेन्नई हैदराबाद मॉडल कि जहां पर डायरेक्टली ही इज इलेक्टेड, मतलब चेन्नई के पूरे अलग अलग वार्ड के अंदर ए आई ए डी एम के, डी एम के, इन सब के चुनाव तो होंगे। Apart from that there will be one separate election for the election of mayor directly. और इसका टर्म कितना होता है, पाँच साल का होता है। सो, मतलब कि पूरे भारत के अंदर कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है, कहीं पर कुछ है कहीं पर कुछ है। फॉर एग्जाम्पल ये अहमदाबाद के अंदर ही मैंने जो बताया इनडायरेक्ट टाइप ऑफ इलेक्शन, तो Gautam Shah BJP largest party और उसके वो बनाए गए मेयर। लेकिन जो रियल पावर होता है that is given to the state appointed bureaucrat, I A S officer usually, कि म्यूनिसिपल कमिश्नर मुकेश कुमार, तो पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव फाइनेंशियल पर्सनल पावर वो उनके हाथ में होगा। Mayor is merely a figure head, जैसे कि अपने प्रेसिडेंट वगैरह की तरह। खैर, तो भारत के अंदर ये इस प्रकार से चल रहा है। बाकी की दुनिया में क्या चल रहा है, कंपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशन, हम पाते हैं यूरोप के अंदर तो फ्रांस तो वो तो वैसे ही फट्टू लोग हैं तो इनडायरेक्टली इलेक्शन करते हैं। यूके, जर्मनी, यूके के अंदर वो डिपेंड करता है कौन से सिटी में है। Germany is a federal country तो डिपेंड करता है कौन से स्टेट में, कुछ में इनडायरेक्ट कुछ में डायरेक्ट होता है। यूएसए के अंदर डायरेक्टली इलेक्टेड, वहाँ तो प्रेसिडेंट भी डायरेक्टली इलेक्टेड और नीचे ये मेयर भी, and he has wide variety of executive powers. इस तरह आते हैं चाइना तो बीजिंग के अंदर भी Directly Elected Mayor है। वो बात सही है कि ऊपर कम्युनिस्ट की जो भी उनकी कमिटी ऑन म्यूनिसिपल पर थिंग्स वो उसकी साब होती है, but mayor is directly elected. अब तो पॉजिटिव चीज़ें क्या लिख सकते हैं? एक तो ये Directly Elected Mayor he provides a face and voice to the people of his city. उसके कामकाज में पार्टी का दखल अंदाजी अपेक्षा में कम रहती है, लेस इंटरफियरेंस कि ये काम करना है, ये आदमी को टेंडर दे दो वगैरह वगैरह। और ये जर्मनी, यूएसए, बीजिंग वगैरह में हम पाते हैं कि मेयर्स ने अपनी सिटी में पर्सनल अटेंशन दिया, specially to the business and tourism, और जिसके चलते पूरी सिटी की उन्होंने काया पलट कर दी है। तो like this the Directly Elected system ये तो बहुत बढ़िया लगती है, बट इसके चैलेंजेस भी हैं एग्री अगेंस्ट आर्ग्यूमेंट्स। पहला, सपोज भारत के अंदर भी हम ऐसा कोई सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में सुधार कर दें कि all the mayors will be directly elected, लेकिन नीचे अगर राज्य सरकार उसे necessary executive financial personnel power नहीं दे, then he will remain a paper tiger and while the municipal commissioner, the IAS officer, they will have all the things. तो फिर तो पूरा पर्पस डिफीट हो जाएगा। सेकंड, मान लीजिए आप ऐसा भी बोलें कि mayor will have the financial powers, ठीक, तो फिर अगर वहां पर अगर आपने कोई बजट जैसी सिस्टम बनाई फिर तो सामने काउंसिल में अगर विपक्ष के लोगों की मेजोरिटी है तो वो कभी बजट म्यूनिसिपैलिटी का पास ही नहीं हो पाएगा। सेम वे मान लो सपोज स्मार्ट सिटी का कोई प्रपोजल भेजना है वगैरह, तो अगेन ग्रिड लॉक होगा, वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। And then if you से कि भाई तो बजट भी नहीं म्यूनिसिपैलिटी में वो सारा मेयर तय करेगा तो वो डेमोक्रेसी के खिलाफ जाएगा, तो that is also not desirable. ये सिटी का विकास करने के लिए भी एमपी एमएलए अपने फंड से, डेवलपमेंट फंड से पैसा देते हैं, और इसके जरिए ये लोग भी उनको मतलब थोड़ी नाराजगी रहती है Directly Elected Mayor से। फॉर एग्जाम्पल इन गांधीनगर हर एक बस स्टैंड पे आप जाएंगे तो लिखा होगा कि वाजपेयी के एमपी इलेक्ट फंड से ये बनाया गया है। अब अगर समझिए कि गांधीनगर में कोई Directly Elected Mayor हो तो वो तो ये पैसों की मदद से या खुद से इतना अच्छा काम कर देगा कि लोग आडवाणी को भूल जाएंगे, and then this mayor will grow ambitious कि अब तो इसी कंस्टिट्यूएंसी से मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनूंगा। So this MP MLA they feel less secure कि भाई अगर Directly Elected Mayor होगा जनता उसी को प्रेम करेगी और फिर वो एम्बिशियस होकर हमारी कंस्टिट्यूएंसी खा जाएगा। खैर ये तो हमने प्रश्न के जवाब में नहीं लिखना, समझने के लिए है। राजस्थान हिमाचल के अंदर Directly Elected Mayor system था, लेकिन उन्होंने उसको स्क्रैप कर दिया और इनडायरेक्ट में चले गए। Tamilnadu के अंदर भी Jayalalitha अब तक वो Directly Elected system था मेयर का, but now they are also planning to move to indirect system. इसे जरा और रिफाइन करके समझते हैं। Why does Tamilnadu want to scrap Directly Elected Mayor system? अब तक क्या था, mayor was directly elected by the city voters और जो बाकी के काउंसिलर वो वार्ड वाइज एआईडीएम के, डीएम के, उनके चुनाव से होके आते थे।
आगे अब आफ्टर सिस्टम क्या चाहती है सरकार कि मेयर डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं होना चाहिए, ये जो भी मेजोरिटी पार्टी है उसका इनडायरेक्टली इलेक्टेड होके आना चाहिए, जैसे अपना पीएमसीएम होता है। ऐसा क्यों कराना चाहती है Tamilnadu सरकार? ऑफिशियल रीजन ये है कि जिन सिटी के अंदर ये मेयर बाकी की काउंसिलर विपक्षी पार्टी है वहां पर वो कोई काम अच्छा नहीं कर पा रहा है। सेकेंडली, ये Directly Elected Mayor तो मतलब वो तो सेंट्रलाइज टॉप डाउन अप्रोच हो गया, हम तो ग्रास रूट और तो फिर सारे काउंसिलर मिलके उसे करे, then more participatory development blah blah blah, तो वो है। अनऑफिशियल कारण क्या है? चेन्नई फ्लड्स में हमने देखा कि डीसल्टिंग वगैरह नहीं हुआ था, अर्बन लोकल बॉडीज ने क्लीनिंग नहीं किया था, तो देयरफॉर जनता में बहुत नाराजगी है। अगर इस बार चेन्नई में वापस म्यूनिसिपल चुनाव हुए और Directly Elected system होगा तो they will say अच्छा ये तो ए I D M वाले का है, तो उसे वो पास नहीं होने देंगे। देयरफॉर कि बेटर कि हम अगर जीत नहीं पाएंगे because of this anti incumbency factor after the Chennai floods, तो ये सिस्टम ही हम विपरीत कर दें कि चलिए इनडायरेक्टली करा देंगे तो फिर अच्छा, तो फिर वार्ड पे तो Jayalalitha या किसी के नाम पे वोट मिल जाएंगे और फिर वो इनडायरेक्टली हमारा आदमी आ जाएगा। खैर व्हाट एवर, हमने ये भी कोई जवाब में लिखने के लिए नहीं, समझने के लिए है। हम अब अपना जवाब बनाते हैं। Examine merits of introducing Directly Elected Mayor. तो इंट्रोड्यूसिंग दिस इंट्रोडक्शन में क्या करेंगे, ओरिजिन उसका बता देते हैं। ओरिजिन क्या है? 74th Constitutional Amendment 1992, it provided urban local bodies as institutions of self government. देखिए यहाँ अर्बन लोकल बॉडीज तो ब्रैकेट में ULB ये लिखना चाहिए, लेकिन ये सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट की खामी ये रही कि it did not prescribe the manner of election, कितना पावर, टेन्योर, कुछ भी नहीं बताया उसने। और क्योंकि ये अपना लोकल गवर्नमेंट वाला मुद्दा सेवन शेड्यूल की लिस्ट टू में आता है, देयरफॉर राज्यों के पास ये पूरी सत्ता थी, वो डिसाइड करेंगे। यहाँ पर भी अब देखिए लिस्ट टू तो ऐसे रोमन न्यूमेरियल में लिखना है, सेवन भी इस प्रकार से लिखना है नंबर की जगह, तो थोड़ा भाषा में ये शुद्धि आप देखिए। खैर तो ओरिजिन हमने दिखा दिया कि ये कारण से यूनिफॉर्मिटी नहीं पूरे भारत में। बॉडी उसका अंदर हम शुरू करते हैं कि एक तो ये अच्छा क्यों है, क्योंकि अभी present system it is very fragmented leadership, एक इनडायरेक्टली होता है या डायरेक्टली होता है और सामने म्यूनिसिपल कमिश्नर जो स्टेट अपॉइंटेड ब्यूरोक्रेट है उसके पास कोई डेमोक्रेटिक लेजिस्लेटिव नहीं है, he is enjoying all the powers. तो बेटर कि एक Directly Elected Mayor होना चाहिए और यूनिफाइड लीडरशिप होनी चाहिए, तो फिर वो पार्टी फिर से अलग होगा, अच्छा काम कर पाएगा। Voice of people, face of accountability. China, US, Germany का हमने देखा कि वहां से कैसे पर्सनल अटेंशन, बिजनेस टूरिज्म को देख के वो सिटी की पूरी काया पलट कर सकते हैं। So these are the positive points. Then some challenges और डीमेरिट्स आर ऑल्सो देयर. क्या कि अगर स्टेट उसको पावर डिवॉल्व नहीं करता then ultimately he will remain a ceremonial figurehead by IAS officer will call all the shots. अगर ऑपोजिशन पार्टी का मेजोरिटी होगा then there will be gridlock. And आप समझिए कि chief minister, prime minister, they are not directly elected, वो तो कैबिनेट और मतलब कि पार्लियामेंट और इसकी जो मेजोरिटी पार्टी है उसके ऊपर से बनते हैं, right. So still they are effective, they are able to do things. तो उसी प्रकार यहाँ पर भी मेयर इन काउंसिल वो सिस्टम भी जो चलता है वो अच्छा कर सकता है, प्रोवाइडेड कि उनको भी इस प्रकार से फाइनेंशियल बजटिंग वगैरह पावर दिए जाएं।
राजस्थान, हिमाचल, Tamilnadu, उन्होंने अपने ये पहले डायरेक्ट वाला सिस्टम था उसको रिवर्स कर दिया है। क्यों किया है एंटी इनकम्बेंसी वो सब लिखने की जरूरत नहीं, बस इतना कि उन्होंने रिवर्स किया। So that is it shows कि मतलब कि कुछ खामियां होंगी इसलिए रिवर्स कर रहे हैं। अब कंक्लूजन, प्रश्न था कि एग्जामाइन the merits of, मतलब लागू करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो कंक्लूजन फाइंडिंग प्रकार का होगा कि हाँ करना चाहिए या ना नहीं करना चाहिए, ऐसा कुछ बनाते हैं। I would say कि कोई ज़रूरत नहीं है, अभी अगेंस्ट में लिखता हूँ। देखिए, prime minister, chief minister, they are not directly elected, yet they enjoy wide powers, they are subject to accountability. ठीक, तो फिर मेयर के पास ऐसा पावर और अकाउंटेबिलिटी और ये बात क्यों नहीं है? ऐसा कारण नहीं कि वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट इलेक्ट होके आता है। The reason is not because of their mode of election but rather because क्योंकि राज्य सरकारों ने उन्हें जो भी नेसेसरी एडमिनिस्ट्रेटिव फाइनेंशियल पावर्स देने चाहिए वो नहीं दिए हैं। So the need of the hour is to address this anomaly rather than कि कहना कि ये यूनिफॉर्म कर दो या फिर कि mayor in council is better या फिर कि ये वाला। सो ऑल इन ऑल की ये जरूरत नहीं है, main thing is administrative and financial powers की आवश्यकता है। मित्रों, अपना तीसरा प्रश्न था Private Member's Bill, क्योंकि शशि थरूर जी बहुत सारे ऐसे बिल्स लेके आ रहे हैं। So discuss the significance of Private Member's Bill in the legislative system of India. तो अब क्या करेंगे, जब आपका हमने इतनी सारी प्रैक्टिस की है तो अब आपको ये विजुअलाइज तुरंत हो जाना चाहिए। ओके, Private Member's Bill तो मैं इंट्रोडक्शन कैसे करूं, इसको डिफाइन करूं या इसका ओरिजिन दे दूं। डिस्कस है तो मतलब कंक्लूजन क्या समरी टाइप का दे दूं, अच्छा बुरा ऐसा कोई बड़ा जजमेंट मेरे को देना नहीं है। और significance लिखना है तो मतलब आज तक आज़ादी के बाद कितना अच्छा हुआ और इसका क्या महत्व रहा है, कथा ही करनी है हमने, एनालिसिस ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अब मैं जल्दी जल्दी स्लाइड चला देता हूँ, ये कोई बहुत कठिन टॉपिक नहीं है। डिफाइन कर सकते हैं टर्म को इंट्रोडक्शन में कि any MP who is not a minister it is considered private member, तो वो जो भी लेजिस्लेटिव प्रपोजल सबमिट करे that is called Private Member's Bill. तो डेफिनेशन से शुरू कर सकते हैं, या फिर कि आप ओरिजिन दे दीजिए कि संसद का सबसे महत्वपूर्ण काम होता है कानून बनाना। तो आइदर द गवर्नमेंट और a member of parliament can initiate the legislation to make the law, और जो मिनिस्टर नहीं होता ऐसा एमपी अगर ऐसा कुछ लेके आएगा then we से कि Private Member's Bill है। तो इंट्रोडक्शन हो गया, या तो डिफाइन करो या ओरिजिन दो। अब बॉडी बनाते हैं, अच्छा बुरा क्यों है या उसके फीचर क्या है। फीचर तो एक महीने पहले से नोटिस देनी पड़ेगी आपने कि मुझे ये इंट्रोड्यूस करना है। हर हाउस में शुक्रवार को ढाई ढाई घंटा डिस्कशन के लिए समय मिलेगा। लोकसभा की एक कमेटी है जो इसे एग्जामिन करेगी कि बराबर है कि नहीं। फिर ऐसा नहीं कि पोकेमॉन को भारत में कोई नेशनल सिंबल बनाना चाहिए, ऐसा कोई उल जुलूल को भी <laughs> वहाँ पर नहीं रख सकते। लोकसभा का सेक्रेटेरिएट वो उन्हें टेक्निकल असिस्टेंट देगा आपको कि आपको ये टाइपिंग करना है, टाइप सेटिंग वगैरह वो मदद करेंगे। और बाकी तो यूजुअल जो भी सीक्वेंस होता है, फर्स्ट रीडिंग सेकंड रीडिंग उस प्रकार से चलता है। तो ये हुए प्राइवेट मेंबर बिल के फीचर्स। अब नोटेबल क्या, आज़ादी के बाद से आज तक चौदह ही बड़े, मतलब चौदह ही Private Member's Bill पास हो पाए हैं, और वो भी छुटपुट टाइप के ही कि एंशिएंट मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करना है, अनाथ आश्रयों की कुछ पॉलिसी के बारे में वगैरह। ऐसा नहीं कि उससे कोई जीएसटी या सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट पंचायती राज लेके आया, ऐसा कुछ हुआ नहीं है। बट They bring the issue to the public debate. जैसे कि हमने ये देखा Directly Elected Mayor होना चाहिए, ये बात की हम क्यों चर्चा कर रहे हैं, because Shashi Tharoor introduce this bill और साथ ही साथ उसी समय ये दूसरा और भी चल रहा था Jayalalitha वाला। खैर 2016 में प्रयत्न हुआ, ट्रांसजेंडर बिल राज्यसभा में पेश किया गया कि उनको भी ओबीसी स्टेटस मिलना चाहिए, लेकिन वो राज्यसभा में पास हुआ, लोकसभा में नहीं हो पाया। सरकार का जो दूसरा टीजी बिल है ट्रांसजेंडर बिल, वहां पर ओबीसी रिजर्वेशन वाली बात नहीं है। 2016 में भी शशि थरूर ने ये चार बिल इंट्रोड्यूस किए, आपने देखा। आंध्र प्रदेश को स्पेशल स्टेटस देने की मांग वाला भी एक Private Member's Bill आया, लेकिन आप समझिए कि आफ्टर 14 फाइनेंस कमीशन ये स्पेशल कैटेगरी स्टेटस ऐसे स्टेट वो तो वस्तु है ही नहीं, तो वो भी आगे कुछ बढ़ा नहीं। खैर, तो इस प्रकार से हमने क्या करना है, डिस्कस तो मतलब ये डिस्कस कथा ही करनी है, इसमें ज़्यादा कोई एनालिसिस लिखने के लिए हमारे पास है नहीं। अब कंक्लूजन क्या करोगे, डिस्कस वाला प्रश्न था तो समराइज करो, पॉजिटिव नोट पे एंड करो कि this parliamentary sorry private members bill they provide a mechanism for constructive and deliberative legislative behaviour. आप समझ सकते हैं शशि थरूर के दिमाग में इतना सब कुछ चल रहा है तो वो एक चैनल मिल जाती है कि ओके आप ऐसा कुछ बिल इंट्रोड्यूस करिए, वरना फिर ही will get demotivated कि ये पार्लियामेंट में आके बैठने का क्या मतलब है, तो या तो वॉकआउट कर जाएगा या फिर कुछ डिस्टर्ब करेगा। सो बेटर कि लोगों को कोई हाथ में प्रवृत्ति रहनी चाहिए, सो कंस्ट्रक्टिव बिहेवियर को प्रमोट करता है। And real value it can be measured, ऐसा नहीं कि उसने क्या बड़ा बिल पास करा दिया, बट रादर कि उसने पत्थर तालाब में मार के क्या तरंग पैदा कर दी, ripples on the government and on the public at large via the media coverage of that special issue. तो इस प्रकार से पॉजिटिव नोट में आप एंड कर सकते हो। तो मित्रों, हम जो पेपर Mains पेपर 2 वहां पर थोड़े आईआर के और Polity के टॉपिक देखें। एक लास्ट अभी बच रहा है block, that is regulatory bodies, वहां पर दो चीजें।